Hello friends, I am Meenakshi. आज हम लोग आपको simple salwar का ड्राफ्टिंग एंड स्टिचिंग सिखा रहे हैं। वीडियो देख के आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। आइए हम लोग अभी ड्राफ्टिंग चालू करते हैं सादी salwar का, मीन्स simple salwar. Simple salwar के लिए हम लोग सबसे पहले लेंथ डालते हैं। लेंथ है 37 इंच। 37 इंच लेंथ है तो पहले 7 इंच माइनस करना है। ये मेजर टेप से हम लोग 7 इंच माइनस करेंगे। फुल लेंथ है 37 प्लस 2 इंच करेंगे तो 39 आएगा। पहले हमने क्या किया, लेंथ माइनस 7 इंच नेफा प्लस 2 इंच। लेंथ से ऊपर आप 1 इंच पे मार्क कीजिए, ये बॉटम फोल्ड के लिए मार्किंग है। यहाँ आप बॉटम राउंड का आधा प्लस 1 इंच डालिए। बॉटम राउंड है 14, उसका आधा आएगा 7 इंच और प्लस 1 इंच, ये मार्जिन के लिए। सेम बॉटम राउंड का आधा प्लस 1 इंच दूसरे, ये दो लाइन 1-1 इंच के डिस्टेंस पे। ये जो है कपड़े का विड्थ है, साधारण ए मेजरमेंट कपड़े के विड्थ के हिसाब से मीन्स 18 से 22 इंच तक रहता है, तो हम लोग ये पूरा 22 इंच है ये ले रहे हैं। ये आपका हो गया salwar विड्थ। यहाँ आपका क्रंच एरिया आएगा। क्रंच एरिया साधारण सीट राउंड का 6 पार्ट प्लस 1 इंच, सीट राउंड का 7वां हिस्सा प्लस 1 इंच, साधारण 8 इंच के आसपास आएगा। बॉटम से क्रंच एरिया तक आपको ये क्रॉस लाइन जोड़ के लेना है। अभी कटिंग करते हैं। ये डबल फोल्ड है, डबल फोल्ड पे हमने लेंथ माइनस नेफा प्लस 2 इंच डाला है। ये हमने जो विड्थ है कपड़े का वो लिया है, विड्थ वाइज कपड़ा 22 इंचेस, उसका डबल फोल्ड यहाँ 4 लेयर आएगा।
ये हो गया simple salwar का कटिंग। अभी जो ये 4 त्रिकोण है उसमें हम लोग नेफा कटिंग करेंगे। ये ऐसे रखना है, आधा इंच ओवरलैप करके, और आपको नेफे का ड्राइंग बनाना है इसके ऊपर। नेफा हमने 7 इंच माइनस किया था, तो यहाँ हम लोग 9 इंच लेंगे और ऐसे हम लोग सीट राउंड का आधा प्लस 4 इंच, सीट राउंड हमारा 36 है, उसका आधा आएगा 18 इंच, प्लस उसमें 4 करेंगे 22 इंचेस हो जाएगा, और आधा इंच सिलाई के लिए। तो ये हमारा हो गया नेफे का ड्राइंग। ऐसे ऐसे कटिंग करना है। ये नेफा कटिंग तैयार है। अभी हम लोग स्टिचिंग दिखाते हैं। सबसे पहले हम लोग नेफा जोड़ करके लेते हैं। ये दो ट्रायंगल है, यहाँ ऐसे जोड़ना है, ऐसे दोनों साइड के नेफे जोड़ के लेते हैं। यहाँ दाब टिप दे के लेते हैं। ये जोड़ के लिया है। अभी इसमें हम लोग ऐसे जोड़ के सिल लेते हैं इधर, यहाँ से यहाँ, और यहाँ नाड़ी का होल बनाना है हमें, यहाँ से सिलना है, ऊपर से 1.5 इंच सिलना है, बीच में ये जो है आधा इंच का गैप रखना है, यहाँ आपका सिलाई स्टॉप हो जाएगा। ये हमने यहाँ गैप रख के ऐसे सिला है। अभी ये दोनों साइड ऐसे करके यहाँ से सिलाई मारेंगे ताकि ये जो होल है खाली खुला हो जाएगा, और फिर नाड़ी बनाने के लिए पट्टी बना। ये मैंने अभी यहाँ दाब सिलाई देके ये होल तैयार हो गया नाड़ी का। अभी हम लोग ऐसे फोल्ड करेंगे, पहला वाला फोल्ड और ये ऐसे दूसरा वाला, ये ऐसे ये साइड से आएगा और सीधे साइड से ये ऐसे हो जाएगा। अभी हम लोग यहाँ से सिलाई देंगे।
ये हमारा नेफा तैयार है। अभी हम लोग इसको नीचे बॉटम जोड़ के लेते हैं। ये जो क्रंच एरिया है सबसे पहले वही जोड़ के लेते हैं, ये और ये सबसे पहले यही जोड़ते हैं। ये जोड़ के लिया। अभी हम लोग यहाँ आगे का ये फ्रंट है, आगे का है ये हिस्सा, यहाँ और यहाँ हम लोग चून डालते हैं छोटा छोटा। यहाँ हम लोग बड़ी सिलाई डाल के लेते हैं, सबसे बड़ी जो रहती है वो सेंटर फ्रंट से पीछे तक। ये फ्रंट है और ये बैक है। फ्रंट में हमने बड़ा सिलाई दे के लिया है, साधारण बैक से ये 10-12 इंच छोड़ के। अभी मैं इसको एक धागा, इसमें दो धागे रहते हैं, बॉबिन का और ऊपर से आना, ये बॉबिन का है और ये ऊपर आने वाला धागा, इसमें का कोई भी एक धागा पकड़ के हमें ऐसे खींचना है ताकि इसका चून बनता है। ये जो 5 नंबर का सिलाई पहले दिया था सबसे बड़ा, जो भी आपके मशीन में सबसे बड़ा स्टिच होगा वो दे के एक मैंने ऐसे धागा पकड़ के ये और इसको ऐसे खींचा है। ये खींच के मैंने ये जो बॉटम है हमारा और ये नेफा इतना होना चाहिए ऐसे किया है। ये चून है सिर्फ आगे के लिए देना है, पीछे के लिए नहीं देना है। तो अभी हम लोग नेफा जोड़ के लेते हैं इसको। ये जो सेंटर वाला जो पार्ट है सेंटर को ऐसे पिन अप करके लेते हैं। ये ऐसे पूरा गोल में सिल के लेते हैं। नेफा और बॉटम पार्ट जो है जोड़ के लिया है। यहाँ मैंने बड़ी सिलाई देके खींच के ऐसा चुन बनाया है और फिर इसमें जोड़ा है। पीछे के साइड बिल्कुल चुन नहीं आएगा, पीछे प्लेन आएगा, सिर्फ आगे की साइड चुन आएगा। अभी हम लोग नीचे salwar पट्टी जोड़ के लेते हैं। ये जो बॉटम राउंड है, यहाँ हम लोग ये जो salwar पट्टी है ऐसे रखेंगे, इसको ऐसे फोल्ड डालेंगे और फिर ये ऐसे ऐसे सिलाई करके लेंगे। ये यहाँ ऐसे हमने 4-5 सिलाई डाल के लिया है। ऐसे ही दूसरी साइड का करके लेते हैं। ये मैंने बॉटम तैयार करके लिया है। अभी हम लोग 1 इंच सिलाई मार्जिन दे के लेंगे, जैसे यहाँ से 1 इंच सब जगह से, क्योंकि हमारा मार्जिन जो है वो 1 इंच पे है। ऐसे मार्क करके आपको सिलाई देना है। तो यहाँ से सेंटर तक और दूसरा जो पैर है यहाँ से भी सेंटर तक, ताकि झोल नहीं आएगा और एक जैसा बॉटम जुड़ेगा। अभी हम लोग ये सिलाई दे के लेते हैं। ये सेंटर तक आए। अभी हम लोग यहाँ से निकालेंगे और दूसरी पैर से सेंटर तक आएंगे, बॉटम से ये सेंटर तक। इससे आपका झोल नहीं आएगा और बॉटम लेवल में आएगा। ये हो गया तैयार simple salwar, सादी salwar. Thank you. इस वीडियो को लाइक कीजिए और बाकी के वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए।